हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। तो हमारी जो mcq सीरीज चल रही थी और आज आप लोगों के लिए हम लेकर आए यहाँ पर pharmacognosy फर्स्ट की यूनिट सेकंड। तो अभी अभी जो हमने इसका सिलेबस यानी कि थ्योरिकल पोर्शन भी Cover कर लिया है बिल्कुल। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हो जाके आप देख लेना, इसकी जो लिंक होगी वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। क्योंकि सिंपल सा फंडा है, अगर आपका कंसेप्ट क्लियर होगा ना तो चाहे कितने भी mcq आ जाएंगे उस कंसेप्ट आप तुरंत बना के उसको सॉल्व कर दोगे। आपने अनसीन पैसेज वाला सीन सुना होगा एक बार जो हम बचपन में देते थे और जूनियर क्लासेस में कि एक पूरा इतना बड़ा पैराग्राफ दे देते थे, फिर उसी से रिलेटेड यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिए जाते थे। तो सेम हमारे MCQs होते हैं कि अगर हमको पूरा का पूरा चैप्टर आएगा तो उससे जो भी हमारे mcq बनेंगे हम उनको ईजी तरीके से सॉल्व कर सकेंगे। तो ऐसा नहीं है कि अब आपकी जो mcq एग्जाम होने हैं तो आप सोच रहे हो कि आपका जो theory वाला पोर्शन है यानी कि जो थ्योरिकल वीडियोज़ होती हैं वो अब बेकार है, उनका कोई रोल नहीं है। एक्चुअल में उन्हीं से आपके mcq बनते हैं। तो अगर आपका theory वाला पोर्शन क्लियर होगा तो आपके MCQs भी ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएंगे। तो theory वाले पोर्शन को आपको जरूर देखना है। बाकी जितने लोग इसकी बात से एग्री करते हैं कमेंट्स में जरूर बताना, ठीक है। तो आपका थ्योरिकल पोर्शन जरूर जरूर देखना है, तो उन वीडियोस को नहीं देखा हो जाके देख लेना। चलिए यहाँ बात करते हैं। तो टोटल आप लोगों के लिए जो यहाँ पर हम 50 mcq के क्वेश्चन लेकर आए हैं जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और स्पेशली हमारे वैसे तो AKTU के लिए बनाए गए हैं क्योंकि उनके ऑनलाइन एग्जाम्स होने हैं तो बहुत ज़्यादा इस पर हेल्प मिलेगी, ठीक है। बाकी बात करें तो प्रीवियस हम और भी बहुत सी अपनी MCQs की वीडियो बना चुके हैं, आपने नहीं देखी हो जाके देख लेना। इसकी जो लिंक होगी डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, जिससे आपको और भी बहुत सारा मिलने वाला है। तो चलिए यहाँ पर हम समझते हैं क्या होगा कैसे होगा। तो बात करें यहाँ पर, तो जैसे मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर आपके सामने क्वेश्चन रखूंगा, फिर इसको मैं डिस्कस करूंगा, देन आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन का सोचना है, आंसर क्या होगा गैस करना है। उसके बाद वीडियो को आपको पुश करके सोचना है और फिर बाद में आपको प्ले करके मैं उसका आंसर आपको बता दूंगा। और इस तरह आपको एंड तक देखता जाना है और फाइनली आप ये भी देखना कि आपके कितने आंसर सही हुए हैं, ठीक है फ्रेंड। इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी साथ में और आपको सभी MCQs भी मिल जाएंगे। चलिए, तो पहला हमारे यहाँ क्वेश्चन आता है एक्सोजीनस फैक्टर फॉर Cultivation. अब हमारे Cultivation हमको पता है क्या होती है, हमारे जो पेड़ पौधे medicinal plants हैं इनको उगाना लगाना और बुआई वगैरह करते हैं ना, फिर इसकी फाइनल सारी चीज़ हमारी Cultivation में आ जाती हैं। अब उसके कुछ फैक्टर भी होते हैं, यानी कि उनको चीज़ें चाहिए उगने के लिए और ग्रोथ के लिए सारी चीज़ चाहिए। तो एक्सोजीनियस फैक्टर में यहाँ पे पूछा गया है कि इन चारों में से कौन सा हमारा है, वो हमारा क्या है, एक्सोजीनियस फैक्टर है। यानी कि एक्सो मतलब क्या हो जाता है आपको पता हो तो बाहर से। तो अगर आप यहाँ चारों में देखोगे तो यहाँ पर फर्टिलाइजर हमारी एक चीज़ है जो हम बाहर से देते हैं हमारी ग्रोथ के लिए, है ना। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा, फर्टिलाइजर हो जाएगा। दूसरा हमारा क्वेश्चन आता है which of the following is gaseous plant hormone. तो इन चारों में से प्लांट हार्मोन है हमारे चारों के चारों हमको पता है, हम पहले ही पढ़ चुके हैं प्लांट, और इनमें से एक ऐसा हार्मोन है जो हमारे क्या है गैसेस फॉर्म में पाया जाता है। तो आप लोग सोचिए। बाकी इसका राइट आंसर हमारा क्या है, इथाइलिन है, जिसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं और एक्चुअल में देखा था तो ये एक ग्रोथ इनहिबिटर हार्मोन होता है, यानी कि ये हमारा इथाइलिन और एब्सिसिक एसिड ये हमारे दो ग्रोथ इनहिबिटर्स होते हैं। बाकी हमारा गिब्रेलिन और साइटोकाइनिन और हमारा ऑक्सिन, ये हमारे तीन क्या होते हैं, ऑक्सिन भी आता है, ये तीन हमारे होते हैं प्रमोटर होते हैं। तो ये बात आप अभी जान लो, आपके बहुत ज़्यादा आगे काम आएगी। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, इथाइलिन हो जाएगा।
थर्ड हमारा क्वेश्चन आता है during raining season alkaloid contain in datura. तो ये फैक्टर हमने आपको बताए थे, टेम्परेचर, रेन, सारी चीज़ें हमारी डिपेंड करती हैं। तो यहाँ पर पूछा है कि रेनिंग सीजन में जो बरसात का सीजन होता है उसमें एल्कलॉइड्स हमारे कितने दतूरा को कंटेन करते हैं। तो इसका राइट आंसर हमारा आएगा लेस, यानी कि ये रेनी सीजन में हमारे क्या होता है, थोड़े से कम कंटेन करते हैं। अब यहाँ पर आता है ऑप्टिमम टेम्परेचर फॉर प्रोपोगेशन। अब प्रोपोगेशन आपको मैंने पहले ही बताया था, उसके लिए हमें ऑप्टिमम टेम्परेचर कितना चाहिए ये यहाँ पर पूछा गया है। सोचिए आप लोग। बाकी इसका राइट आंसर हमारा है 18 से 28 डिग्री, ये वाला हमारा एक ऑप्टिमम टेम्परेचर, इसमें हमारी प्रोपोगेशन सबसे ज़्यादा होगी। अब हम देखते हैं फिफ्थ हमारा क्वेश्चन है फर्स्ट नेचुरली ऑक्यूरिंग साइटोकाइनिन। तो साइटोकाइनिन में हमारे इसमें से कौन सा है जो मैं नेचुरली वाला, तो ये मैंने आपको बताया था नेचुरल होते हैं, सिंथेटिक होते हैं, तो नेचुरल वाला हमारा कौन सा होता है, इसका राइट आंसर हमारा जियाटिन। तो जियाटिन हमारा है, ये हमारा क्या है, फर्स्ट नेचुरल ऑक्यूरिंग साइटोकाइनिन हमारा होता है। सिक्स हमारा यहाँ पर आता है पैराथियन। तो पैराथियन क्या है एक तरह से देखा जाए यहाँ पे, तो आप लोग सोचिए। बाकी ये हमारा क्या है, इंसेक्टिसाइड्स होता है, यानी कि ये हमारे इंसेक्टिसाइड्स को रोकने में हेल्प करता है। सेवंथ हमारा आता है dead organic matter contain in soil layer of. तो यहाँ पर डेड ऑर्गेनिक कंटेंट हमारा था कौन सी इसमें से सॉइल में से पाया जाता है। तो ये हॉरिजन में एक मिनट आपको बता दूं, जैसे आप ये समझो ये हमारी पूरी मिट्टी है, ये मतलब पूरी नीचे फैली हुई है, तो मिट्टी हमारी कुछ लेयर्स में पाई जाती है, इस तरह से हमारे होते हैं। तो जो सबसे ऊपर की लेयर यहाँ पर है ये हमारी क्या आ जाती है, ओ हॉरिजन वाली, और ओ से हमारा हो जाता है ऑर्गेनिक। अब आपने देखा होगा सबसे ऊपर, सबसे ऊपर की जो लेयर होती है वहाँ पर हम ट्राई करते हैं खाद वगैरह डाल देते हैं बढ़िया, यानी कि एक ऑर्गेनिक मटेरियल डालते हैं जिससे हमारी जो फसल है वो बहुत अच्छी ग्रोथ कर सके। फिर हमारे बाकी ये नीचे आते जाते हैं, फिर यहाँ पर और नीचे करोगे तो A B C D E पाँच तक हमारे यहाँ पे होगी, तो टोटल हमारे यहाँ पर छः शायद एक आध और हो, आप लोग देख लेना। बाकी ये इस तरह से हमारी क्या हो जाती है यहाँ पर हॉरिजन ये हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये पूछा है कि डेड ऑर्गेनिक मैटर हमारी कौन सी सॉइल लेयर में पाई जाएगी। तो ऑर्गेनिक से वर्ड आप सिंपल समझ रहे हैं, ओ, तो हमारे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी फॉर ओ हॉरिजन, ठीक है फ्रेंड। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, डी। एट्थ हम समझते हैं in soil layer V horizon is known as. अब ये सॉइल के लिए अभी जो मैंने बताई थी उसमें जो बी लेयर है वो बी हॉरिजन है, ये हमारी किस चीज़ से यहाँ पर डिनोट होगी, तो आप लोग सोचिए। बाकी इसका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या होगा, सी, जोन ऑफ एक्यूमुलेशन। तो ये हमारे इसके काम आती है। Nine quartz containing soil is known as. तो क्वार्टज कंटेनिंग सॉइल हमारी क्या नोन, मतलब किस चीज़ में पाई जाती है। तो क्वार्टज वर्ड को अगर आप समझ जाएंगे तो आप ये पूरा खेल समझ जाएंगे। तो जो हमारा क्वार्टज वर्ड है उसका मतलब यहाँ पर है कि ये जो हमारी सॉइल होगी ये हमारी क्या करती है, सिलिका मटेरियल को कंटेन करती है। कौन सा मटेरियल, सिलिका कंटेन को मटेरियल करती है, और इसलिए ये वाली जो हमारी सॉइल है वो हमारी कौन सी है, डिजर्ट सॉइल है। सिंपल है फ्रेंड्स, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इलेवंथ हमारा आता है chemical agent which is widely use to induce polyploidy. तो इसमें से एक हमारा केमिकल एजेंट जो हमारा Polyploidy को इंड्यूस करता है, तो कौन सा है आप इसमें से सोचिए।
बाकी इसका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या है यहाँ पर कॉल्चिसाइन है। ये हमारे क्या होते हैं, mutation एजेंट्स भी कहलाते हैं, सॉरी ये हमारे केमिकल एजेंट्स होते हैं जो हमारे Polyploidy को बढ़ाते हैं। ठीक है फ्रेंड, अब हमारा ट्वेल्थ आता है यहाँ पर चेलसाइट्स एक्ट एज। तो ये हमारा किसकी तरह एक्ट करता है, तो ये हमारे कुछ इंसेक्ट्स होते हैं जो हमारे जो खेत पेड़ पौधे ये होते हैं ना प्लांट्स, इसमें छोटे छोटे आ जाते हैं और ये हमारे लिए बेनिफिशियल होते हैं, क्योंकि ये क्या करते हैं छोटे जो मतलब खतरनाक कीट्स होते हैं उनको ये खत्म करते हैं। तो ये हमारे क्या हो जाएंगे, बेनिफिशियल इंसेक्ट्स होते हैं, यानी कि फ़ायदा देने वाले इंसेक्ट्स होते हैं। ठीक है फ्रेंड, थर्टीन हमारा आता है plant are cut few metre above the ground level and bark are removed, this method is known as. यानी कि आपको सिंपल पूछा है कि जो हमारा बार्क होता है, बार्क हमारा प्लांट, अगर बार्क देखा जाए तो क्या होता है, जैसे मान लो सिंचोना है तो सिंचोना के ऊपर की जो एक तरह से खाल आप बोल सकते हैं, जैसे पेड़ की आपने देखी हो ना किसी की खाल धीरे छुटने लगती है, तो वो हमारा बार्क है। अब वो किसी को रिमूव करना है अगर, तो वो कैसे करेगा, तो इसमें मेथड हमारा आता है कॉपीसिंग, ये वाला इसका मेथड है, ये हमारा यूज़ होता है, यानी कि इसमें ऐसे करके खुरच के और पूरा छुटा दिया जाता है पूरा बार्क, और फिर इसका यूज़ किया जाता है दवाइयों में। तो ये हमारा यहाँ पर है कॉपिंग वाले, यहाँ पर ये वाला हमारा मेथड यहाँ पर यूज़ होता है। ठीक है फ्रेंड, फोर्टीन हमारा आता है harvesting time for aerial plants of plant. Aerial time, harvesting time for aerial parts of plant, यानी कि प्लांट का जो एरियल पार्ट्स है उसकी हार्वेस्टिंग के लिए सबसे बेस्ट टाइम कौन सा होता है। तो पहले तो आपको ये एरियल पार्ट पता होना चाहिए। तो जैसे हमारा मान लो कोई भी प्लांट्स है, ये आपको दिख रहा होगा, तो जिसका ऊपरी ऊपरी का पार्ट होता है ना, जो टोटल हवा में होता है और चलती है, आपने देखा सबसे ऊपर की पत्तियां मान लो, पूरा ऊपर का जो पार्ट्स है, ये एक तरह से हमारा एरियल पार्ट कहलाता है, जो हमारा क्या होता है हवा के संपर्क में ज़्यादा होता है। तो उसको काटने का जो राइट टाइम है, जो सबसे बढ़िया टाइम है, वो हमारा कौन सा होता है, फोर टू फाइव पी एम। यानी कि इसका जो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर फोर्टीन का सी हो जाएगा, चार से पाँच बजे तक। फिफ्टीन हमारा आता है temperature required for root harvesting is, यानी कि रूट हार्वेस्टिंग के लिए, यानी कि जड़ों को काटने के लिए हमें कितना टेम्परेचर रिक्वायरमेंट होती है। अच्छा, तो आप इसका आंसर सोचिए, बाकी इसका राइट आंसर है बिलो 23 डिग्री सेल्सियस, यानी कि तेईस डिग्री से भी कम हमको ये टेम्परेचर यहाँ पर चाहिए। सिक्सटीन हमारा आता है small seed for harvesting with, तो जो छोटे छोटे हमारे बीज होते हैं, स्मॉल सीड होते हैं, उनकी हार्वेस्टिंग यानी कि उनकी कटाई करनी है, उनको हमें अगेन मतलब कलेक्ट करना है, तो हम कौन से मेथड से यहाँ पर करेंगे सोचिए। बाकी वैसे तो अगर सिंपल आप देखोगे, थोड़ा सा लॉजिक लगाओगे तो आपको ऐसे ही समझ आ रहा होगा क्या है यहाँ पर, seed for seed stripper, simple है ना फ्रेंड। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। कई बार ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं, बस आपको उसी में मतलब ढूंढ लेना है क्या होगा कैसे होगा, मिलती जुलती चीज़ों से हो जाता है काम। फ्लावर्स आर पैक्ड इन, तो फ्लावर हमारे किस में पैक होते हैं, तो हमने hybridization वगैरह पढ़ी थी, उसमें देखा था, तो वहाँ पर हमारे क्या है क्रेट्स कुछ होती हैं, तो क्रेट में हमारे जो फ्लावर वगैरह हैं ये हमारे पैक किए जाते हैं, ठीक है, जिससे वो सुरक्षित रहें और वो मतलब दब ना जाए, दब के भी खराब हो जाएंगे ना फ्लावर ये। अब यहाँ पर पूछा है अगार इज हार्वेस्टेड बाई, तो अगार किसके द्वारा कटाई की जाती है, अगार की, जो अगार आपने पढ़ा होगा, तो अगार का इसमें राइट आंसर क्या है, लॉन्ग हैंडल्ड फॉर्क, यानी कि एक लंबी छड़सी होती है उसके द्वारा ये हमारा हैंडल किया जाता है, उसके द्वारा ये कटिंग की जाती है इसकी।
नाइनटीन हमारा आता है बार्क आर हार्वेस्टिंग विद, तो बार्क किसके द्वारा हार्वेस्ट किया जाता है? तो अब इसको आपको पता है ये पेड़ है, इस तरह तो छाल से छुड़ानी है एक तरह से, तो छाल हम किससे छुटाएंगे? नाइफ की मदद से। यहाँ पर क्या इसको बोलते हैं? बस नाइफ, इसकी मदद से हम इस तरह यहाँ पर छुटाते जाते हैं, ठीक है। ट्वेंटी हमारा आता है enzymatic action required for drying of drug, यानी कि जो हमारा ड्राइंग की भी हमने दो चार प्रोसेस पढ़ी थी, तो उसमें ये पूछा है कि एंजाइमेटिक एक्शन वाले जो हमारे इसमें से कौन सा ड्रग है जिसको ये एंजाइमेटिक एक्शन की ज़रूरत है सूखने के लिए। तो आप लोग सोचिए, बाकी इसका जो राइट आंसर हमारा क्या है? कोका सीड, यानी कि कोका सीड की इस चीज़ की यहाँ पर ज़रूरत होती है, ठीक है। ट्वेंटी वन हमारा आता है clove flower buds are dried under. अब जो हमारे क्लोव यानी कि लौंग होता है, तो लौंग के जो फ्लावर बर्ड वो किस में सुखाए जाते हैं? तो अगर सिंपल आपसे पूछे तो लौंग किस में सुखाई जाती हैं? तो वो छाव में सुखाई जाती हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? शेड हो जाएगा। अब आता है यहाँ पे kerosene tin is use for storage of drug like. तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये हमारे केरोसिन टीन है, तो ये कौन से इसमें से चारों में से कौन सा हमारा ड्रग है जिसको स्टोर करने के लिए हमारे काम आती हैं? तो सोचिए। बाकी इसका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या है? कोलोफोनी। तो ये कोलोफोनी हमारा जो ड्रग है इसके लिए ये हमारा यूज़ किया जाता है। बाकी अगर मैं बताऊं ये हमारा क्या एक तरह से ये समझ लो कि गम की तरह वोलेटाइल ऑयल की तरह जो चिपकाने भी काम आ रहा है, पेंट वगैरह में मिलाया जाता है, यानी कि नेचुरली हमको प्लांट्स वगैरह से प्राप्त हो रहा है, वार्निश वगैरह बहुत से काम में ये हमारा ड्रग आता है, ठीक है। अब यहाँ बात करते हैं फंक्शन ऑफ साइटोकाइनिन। तो साइटोकिनिन या साइटोकाइनिन का फंक्शन यहाँ पे चारों में से आपको बताना है, तो क्या होगा सोचिए। Promote leaf senescence, stimulate the growth of lateral bud और स्टिमुलेशन ऑफ क्लोरोफिल सिंथेसिस। तो इसका ये वाले दो हमारे राइट है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Both B and C. 24 हमारा आता है in water stress condition which plant hormone responsible for closing of stomata. तो जो हमारा स्टोमेटा होता है, जो प्लांट्स है जैसे, तो यहाँ पर ये स्टोमेटा जो इस तरह बने होते हैं, तो स्टोमेटा की क्लोजिंग के लिए कौन सा हार्मोन हमारा रिस्पॉन्सिबल होता है? सोचिए आप लोग यहाँ पर। बाकी जो इसका राइट आंसर है वो हमारा यहाँ पर क्या होगा? एब्सिसिक एसिड। ये मैंने पहले बताया था, इसका जो मेन फंडा है वो हमारा क्या होता है? स्टोमेटा की क्लोजिंग में ये हमारा काम आता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी हो जाएगा। 25 हमारा आता है which of which of following is not the function of gibberellin. तो जो हमारा एंजाइम था गिबरेलिन, इसमें से एक फंक्शन है जो इसका नहीं है, तो वो आपको यहाँ पर चुनना है कौन सा हमारा है, ठीक है। वैसे गिबरेलिन हमारा क्या होता है? प्लांट ग्रोथ हार्मोन होता है। तो आप लोग सोचिए यहाँ पर। बाकी इसका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या है? प्रमोट सेंसेशन इन लीफ। तो यहाँ पर जो हमारा सेनेसेंस है इसका मतलब क्या होता है? पत्तियों में बुढ़ापा लाना। अब भाई ये तो हमारा ग्रोथ कर रहा है, तो किसी चीज़ को ये बढ़ाएगा तो ये इसका काम बुढ़ापा मतलब उसको ख़राब तो करेगा नहीं, उसकी ग्रोथ को रोकेगा तो नहीं, तो इसका ये वाला हमारा काम छोड़ के बाकी ये सारे काम ये करता है कि स्टिमुलेट करता है सेल एलोंगेशन को, फ्रूट डेवलपमेंट में भी हेल्प करता है, बाकी क्या करता है? स्टिमुलेट फ्लावरिंग, फ्लावरिंग को भी ये बढ़ा रहा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा अगर देखा जाए यहाँ पर, तो सी है जो ये काम नहीं करता है, ठीक है। 26 हमारा आता है crude drug which is sensitive to radiation of direct sunlight, यानी कि जो हमारा डायरेक्ट सनलाइट में हम रही रखेंगे वहां पर वो खराब हो जाएगा, तो ऐसा हमारा कौन सा क्रूड ड्रग है? इन चारों में से आप सोचिए कौन सा होगा हमारा। बाकी इसका जो राइट आंसर है वो क्या है? डिजिटैलिस और कोल्ड लीवर, और ये दोनों के दोनों अगर हम इसको धूप में रखेंगे तो उसके लिए सेंसिटिव होते हैं, खराब भी हो सकते हैं। तो हमारा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बोथ ए एंड बी, ठीक है। इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा बोथ ए एंड बी।
ट्वेंटी सेवन हमारा आता है which of the following is an example of chemical mutagen. तो इनमें से कौन सा हमारा है जो केमिकल म्यूटाजेंस होते हैं, यानी कि केमिकल जो म्यूटेशन को बढ़ाएंगे केमिकल रूप से, यानी कि एक अलग से एजेंट हम डाल रहे हैं केमिकल वाला जो क्या कर रहा है म्यूटेशन प्रोसेस को बढ़ा रहा है, और उनको हम बोलते हैं म्यूटाजेंस या हम बोलते हैं म्यूटाजेनिक एजेंट्स। तो इन चारों में से कौन सा है आप देखिए। बाकी एक सिंपल सा फंडा है, जहाँ भी ऐसा आ जाता है ऑल ऑफ, तो बहुत ज़्यादा चांस इसके होते हैं। तो यहाँ पर तो ये है नाइट्रोजन मस्टर्ड भी होते हैं, नाइट्रस एसिड भी होते हैं, फॉर्मेल्डिहाइड भी होता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। ट्वेंटी एट हमारा आता है under stress water A V A hormone act as. तो ये अब आपको यहाँ पर बताना है ए वी ए हार्मोन हमारा किसकी तरह एक्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेन कंडीशन क्या है कि इसको हम जो एब्सिसिक एसिड वाला ये हमारा है, और इसको हम एक्चुअल में स्ट्रेस हार्मोन भी बोलते हैं, क्योंकि ये स्ट्रेस कंट्रोल में अपना क्या होता है रिलीज होने लगता है। और उसका जो मेन काम क्या था हमारा क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा, यही तो था। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा, ठीक है। अब हमारा आता है नेचुरल ऑक्यूरिंग ऑक्सिन। अब हमारा इसमें से कौन सा है जो हमारा नेचुरल ऑक्यूरिंग, नेचर यानी कि प्राकृतिक रूप से हमको मिल रहा है ऑक्सिन हमारा, बताइए। तो ये चार आपके पास तरीके हैं, तो इसमें हमारा राइट आंसर क्या होगा आप लोग सोचिए। बाकी इसका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या है आई बी ए है। तो यहाँ हमारे दो होते हैं, एक हमारा होता है आई बी ए और एक हमारा होता है आई ए ए। तो आई ए क्या होता है हमारा इंडोल थ्री एसिटिक एसिड, और आई बी ए क्या होता है हमारा इंडोल थ्री ब्यूटारिक एसिड। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा, ठीक है। अब हमारा थर्ड ही आता है सिंथेटिक ऑक्सिन एनालॉग इस, तो इसमें आप सिंथेटिक वाला कौन सा है तो आप लोग सोचिए। बाकी इसका राइट आंसर है टू फोर डी, यानी कि इसको हम फुल फॉर्म में बोलें तो two four dichloro phenoxy acetic acid. तो ये वाला हमारा राइट आंसर है जो हमारा क्या होता है ऑक्सिन है, लेकिन क्या है सिंथेटिक है, ठीक है। अब हमारा यहाँ पर आता है साइटोकाइनिन आज यूज फॉर। तो साइटोकाइनिन हमारा किस में से यूज होता है, इन चारों फंक्शन में आपको देख के बताना है। रूट फॉर्मेशन में काम आएगा कि रूट इनहिबिशन में काम आएगा कि सूट फॉर्मेशन की सूट इनहिबिशन, आप लोग सोचिए। बाकी जो इसका राइट आंसर है वो हमारा यहाँ पर क्या होगा, ये दोनों गलत हैं, ये भी गलत है। राइट आंसर क्या है सूट फॉर्मेशन, यानी कि जो हमारे पेड़ का ऊपरी भाग है उसको ये ग्रोथ कराने में काम करता है, क्योंकि साइटोकाइनिन का मेन काम क्या है, ये क्या कर रहा है हमारे सेल की डिवीजन कर रहा है, ठीक है। अब हम यहाँ पर समझते हैं थर्टी टू हमारा आता है six B A P is an example of, यानी कि सिंपल बोलो सिक्स बैप या बाप कुछ भी बोलो इज एन एग्जाम्पल ऑफ, ये हमारे कौन से साइटोकाइनिन का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो पहले अगर हम इसकी फुल फॉर्म देखें तो सिक्स बी ए पी का मतलब है बेंजाइल अमीनो प्यूरिन, और प्यूरिन वर्ड आ गया तो ये हमारा किससे मिलता जुलता है यहाँ पर एडेनिन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा एडेनिन टाइप साइटोकाइनिन, यानी कि ये हमारा साइटोकाइनिन है एडेनिन टाइप का होता है, इसमें हमारा प्यूरिन प्रेजेंट होता है, और इसकी फुल फॉर्म में भी क्या है प्यूरिन है कि six benzyl amino purine. Thirty three हमारा आता है डायजुरॉन इज एग्जाम्पल ऑफ, तो three D S uron is example of किसका ये एग्जाम्पल है यहाँ पर, तो ये जो हमारा है ये वाला हमारा थाइडियोज्यूरॉन बोलो या थ्री डी ज़्यूरॉन, ये हमारा किसका है फिनाइल यूरिया टाइप साइटोकाइनिन है हमारा।
ठीक है, अब हम यहाँ समझते हैं स्ट्रिंगोलैक्टोन्स आर ड्राइव फ्रॉम। तो जो हमारे स्ट्रिंगोलैक्टोन्स ये हमारे हार्मोन होते हैं हमें किससे मिलते हैं, तो आप लोग सोचिए। बाकी जो इसका राइट आंसर है वो हमारा यहाँ पर क्या होगा, हमें मिलते हैं ये कैरोटेनॉइड से। और इसका काम बेसिकली देखा जाए तो ये हमारे प्लांट्स की जो रूट होती है वहाँ पर ये हमारे क्या होते हैं, फॉर्म होते हैं। थर्टी फाइव हमारा आता है कॉल्चिसिन इज इंड्यूस्ड बाई। तो कॉल्चिसिन हमारा वही केमिकल म्यूटाजेंस है और ये क्या करता है, किस चीज़ को बढ़ा देता है, तो ये हमारा Polyploidy को बढ़ा देता है। ठीक है, अब हमारा यहाँ पर आता है crosses are made between two different species of the same genus. तो ये हमारी कुछ DEFINITION थी जहाँ पर हमने hybridization के टाइप्स में पढ़ा था। तो यहाँ पूछा है कि क्रॉस जो किया जा रहा है, मतलब जो hybridization की जा रही है वो हमारी दो स्पीसीज के बीच में की जा रही है जो क्या है, सेम जीनस की हैं। तो इसका राइट आंसर क्या आप लोग सोचिए, DEFINITION है सिंपल सिंपल। तो इसका राइट आंसर है इंटर स्पेसिफिक, यानी कि इंटर मतलब इन दोनों के बीच में की जा रही है। ठीक है, अब थर्टी सेवन आता है crosses are made between the same variety. अब सेम वेराइटी में हो रहा है तो यहाँ वेराइटल वर्ड कहाँ आ रहा है यहाँ पर, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इंट्रा वेराइटल hybridization, क्योंकि ये सेम वेराइटी में हमारी की जा रही है। ठीक है, तो ये हमारा हो जाएगा इंट्रा वेराइटल हो जाएगा यहाँ पर। अब हमारा यहाँ आता है थर्टी एट आता है removal of stamen from female flowering plant is known as. अब यहाँ पर स्टेमन जो फीमेल फ्लावरिंग प्लांट तो हमारे hybridization की जो प्रोसेस पड़ी थी तो वहाँ पर ये हमारा इमास्क्यूलेशन वाली टर्म कहलाता है, जिसमें हम क्या करते हैं जो फीमेल फ्लावरिंग प्लांट्स है उसमें से स्टेमन को रिमूव कराते हैं और तब इसको तैयार करते हैं कि इसमें मेल वाले पोलन्स डालेंगे और यहाँ पर इसकी हम फिर hybridization करा देते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इमास्क्यूलेशन। थर्टी नाइन हमारा आता है फार्मर राइट एक्ट एज। तो फार्मर राइट का जो एक्ट है वो हमारा कब यहाँ पे लागू किया गया था, फार्मर के राइट्स के लिए, यानी कि किसानों के राइट्स के लिए जो हमारा किया गया था। आप लोग सोचिए। बाकी इसका जो राइट आंसर वो हमारा क्या है, दो हज़ार चार में किया गया था। ठीक है, अब यहाँ है full form of F R L S T. तो सोचिए आप क्या होगा इसका राइट आंसर। बाकी ये हमारा क्या होता है, foundation of revitalisation of local health tradition. मतलब आप सिंपल समझो कि जो हमारा लोकल हेल्थ ट्रेडिशन है उसको दोबारा से स्थापित या उसको दोबारा से एक्टिव कराने के लिए ये हमारी पूरी की पूरी शुरू गई थी संस्था ये वाली। ठीक है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा हमारा, ए हो जाएगा। फोर्टी वन अब हमारा आता है F R L S T stabilise. तो जो हमारी वो की गई थी, अब वो हमारी स्टेबलाइज कब की गई थी, तो यहाँ पर ये भी एक क्वेश्चन बन जाता है। तो राइट आंसर है नाइनटीन नाइंटी थ्री में ये हमारी संस्था जो है स्टेबलाइज की गई थी। अब कुछ और क्वेश्चन पे आते हैं, तो यहाँ पर है triticale is the hybrid of. तो ये हमारा हाइब्रिड वीट की तरह होता है, एक तरह से वीट आप जान लो गेहूं की तरह। तो ये हमारा किस किस के द्वारा बनाया जाता है, तो एक तो आपको पता लग गया, तो या तो ये होगा या ये होगा। अब ये हमारा बनाया जाता है इससे ना, यानी कि इससे, यानी कि वीट और राई जब इन दोनों को मिलाया जाता है तब हमारा ये वाला चीज़ यहाँ पर फॉर्म होती है, एक नया हाइब्रिड बनता है। ठीक है, अब हमारा आता है forty three on the basis to the reaction of photo period tamaku plant. तो अगर फोटो पीरियड के बेस पे देखा जाए तो तमाकू प्लांट हमारा था किसमें दे, तो यहाँ पर आप सोचिए पढ़ के चारों ऑप्शन को। बाकी इसका जो राइट आंसर वो हमारे क्या है, शॉर्ट डे प्लांट है, यानी कि छोटे दिन वाला ये प्लांट्स है। ठीक है, फोर्टी फोर हमारा आता है पाइथियम स्पाइनोसम इजा। तो ये चीज़ क्या है हमारी एक्चुअल में देखा जाए तो, तो ये हमारी क्या होती है, फंगस पेस्ट होती है, यानी कि जो क्या करती है हमारे जो पौधे वगैरह वहाँ पर जो पेस्ट लग जाते हैं तो वही हमारा काम है, लेकिन ये फंगस के प्रजाति की आप मान लो फंगस टाइप्स होती है हमारी। ठीक है, फोर्टी फाइव हमारा आता है does not occur in clove, यानी कि क्लोव में इनमें से कौन सी चीज़ है जो हमारी नहीं पाई जाती इन चारों में से।
सोचिए आप। बाकी इसका जो राइट आंसर है वो हमारा यहाँ पर क्या होगा, स्टार्च, ठीक है, स्टार्च इसका राइट आंसर है। 46 हमारा आता है वीड इज तो वीड हमारे क्या होते हैं, कुछ अनडिजायरेबल प्लांट्स होते हैं जो हमको नहीं चाहिए होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, जिसको हम खरपतवार बोल दो या कुछ भी ऐसी चीज़ है जिसको हम बाद में हटाते हैं अपनी खेती वगैरह से। Tissue and cell culture in a liquid media without agar produce, यानी कि टिश्यू सेल कल्चर हमारे लिक्विड मीडिया में विदाउट अगर क्या प्रोड्यूस करेंगे, तो ये हम पहले भी शायद एक दो बार पढ़ चुके हैं। इसका राइट आंसर हमारा क्या है, सस्पेंशन कल्चर, ठीक है फ्रेंड्स। हमारा आता है 48, which of the following is not a insect pest. तो इन चारों में से कौन सा हमारा है जो इंसेक्ट यानी कि कीड़े की कैटेगरी में नहीं आएगा, तो सिंपल सी बात है ये हमारा क्या हो जाएगा, वायरस हो जाएगा, जो बहुत ज़्यादा डेंजरस चीज़ है। अब हमारा यहाँ आता है 49, which of the following is not a method to control the pest. तो इसमें से कौन से हमारे एक मेथड है जो हमारा पेस्ट, जो हमारे वही अनवांटेड वीड्स होते हैं उसको क-, मतलब उसको कंट्रोल करने का नहीं है। तो एग्रीकल्चर में किया जाता है, बायोलॉजिकल तरीके से भी किया जाता है, मैकेनिकल तरीके से भी किया जाता है, लेकिन जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है वो हमारा नहीं है। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी। अब ये पचासवां क्वेश्चन आता है, ये आप लोगों को बताना है कि एन एक्स प्लांटेड, तो ये चीज़ हमारी क्या होती है। अगर मैंने आपको यही डिफाइन कर दिया तो आप इसका भी मतलब समझ जाएंगे। तो ये चार ऑप्शन है आप लोगों के लिए, तो कमेंट्स में आप लिख के बताना, विद ऑप्शन का नाम जो है ना वो नाम भी लिख के बताना है, सिर्फ ए बी सी नहीं करना है, वो कभी कभी आ जाती है। तो इन चारों का आपको नाम लिख के भी कमेंट्स में बताना है कि कौन सा इसका राइट आंसर है, एन एक्सप्लांटेड। तो आई होप आप लोग ये वीडियो समझ गए होंगे, सारा कुछ आपको अच्छा लगा होगा। अब आपको कोई भी कंफ्यूजन है किसी क्वेश्चन में कैसे भी, तो आप कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं, हम उसका ट्राई करेंगे आपको। बाकी आप एक दूसरे की कमेंट्स भी सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। बाकी इसके जो नोट्स वगैरह होंगे वो हम वेबसाइट पे अपलोड कर देंगे, आप वहां से जाके इनको डाउनलोड कर सकते हैं। और जो हमारे ये फोर्थ सेम के, इनके लिए हमने स्पेशल अभी बना रखी है M C Q dot Carewell pharma dot in, और वरना शायद बाद में तो आपको ये मिल ही जाएंगे कहीं ना कहीं वेबसाइट पर आपको, ठीक है। तो बस इतना ही, कोई प्रॉब्लम हो कमेंट करके आप लिख के बताइएगा। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक friend thank you, take care. आप सब अपना और अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा। Bye bye.